नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel में। मैं नीरज श्रीवास्तव शिवपुरी मध्य प्रदेश से एक बार फिर आपके सामने। दोस्तों आज मैं आप सभी की डिमांड पर फिर से एक और नया वीडियो लेकर आया हूं। मेमोरी आईसी का वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, सॉफ्टवेयर कैसे काम करता है, अगर सॉफ्टवेयर की फाइल नहीं मिले तो क्या किया जाए, सॉफ्टवेयर खराब है या नहीं ये कैसे चेक करें, ये सारे अनसुलझे सवालों के जवाब आज लेकर आया हूँ। तो सबसे पहले आपको मेमोरी आईसी के बारे में बता देता हूं कि मेमोरी आईसी साधारण जो मदरबोर्ड आजकल आते हैं उनमें कौन कौन सी मेमोरी आईसी लगती हैं, पहले आप ये जान लीजिए। W25Q16, W25Q32, W25Q64 और W25Q128, ये इसी गुणांक में मेमोरी आईसी की कैपेसिटी बढ़ती जाती है। 128 के बाद आएगी 256, फिर 512, इसी तरह बढ़ती जाती है। तो ये मेमोरी आईसी का पूरा उसके कैपेसिटी के आधार पर उसका स्पेस दिखाता है। 128, 256, 512 उसकी मेमोरी कितना स्टोर कर सकती है। अब हर मेमोरी आईसी 8 पिन की होती है, यह भी हम सब जानते हैं। अब ये 8 पिन क्या काम करती हैं, इनका क्या नाम है, ये कौन कौन से वोल्टेज से ऑपरेट होती हैं, क्या हमने सेट में प्लग एंटर किया तो एट ए टाइम कौन से वोल्टेज आते हैं, स्विचिंग करने के बाद पावर रिलीज करने के बाद कौन से वोल्टेज आते हैं, ये सारा वर्किंग प्रिंसिपल आज मैं आपको बताता हूँ। देखिए, मेमोरी आईसी की 8 पिन है। आठों पिन के सबसे पहले नाम बताता हूं आपको। पहली पिन जहां गोल मार्क होता है उस पिन का नाम होता है chip select pin. Pin number 1 chip select, pin number 2 data output, 3 number protection pin और 4 नंबर ग्राउंड। ये चारों पिनों के बारे में हमने जान लिया। अब आई पांचवी पिन डाटा इनपुट, 6 number clock, 7 number reset और 8 number VCC input, main voltage इसके अंदर आता है। अब ये तो इनके नाम थे। अब कौन कौन से वोल्टेज इस पर आते हैं, हमने जैसे ही प्लग एंटर किया तो एट ए टाइम एक बार में कौन कौन सी पिन पर कितने वोल्टेज आने चाहिए। तो देखिए, पिन नंबर 1 पर आपको 3.3 वोल्ट मिलेंगे। गौर कीजिए मेरी बात पर। पिन नंबर 1 पर 3.3, पिन नंबर 3 पर 3.3, पिन नंबर 7 पर 3.3 और पिन नंबर 8 पर 3.3, यानी 4 पिनों पर हमें 3.3 वोल्ट मिल गए। 4 पिनों पर 3.3 मिल गए।
अब इन 3.3 का क्या होता है, इसके बाद आपको पिन नंबर 2 पर 1.08 वोल्ट मिलेंगे, जो डाटा आउटपुट में काम करते हैं। इनके बारे में आगे बताऊंगा। और सबसे इंपॉर्टेंट पिन नंबर 6 पर 1.6 वोल्ट आपको मिलेंगे। आप चेक कीजिए मल्टीमीटर से, आपके सामने मदरबोर्ड है, मल्टीमीटर सामने चेक कर सकते हैं। चेक करके देखिए, ये वोल्टेज आपको एट ए टाइम मिल जाएंगे। अब जैसे ही हम इसका पावर रिलीज करेंगे, अगर सेट सही है, मेमोरी आईसी सही है, प्रोग्रामिंग सही है, तो पिन नंबर 1 के वोल्टेज वेरिएशन करना शुरू कर देंगे। जैसे ही हमने पावर रिलीज किया, पावर दबाते ही ये 3.3 1.5 बने, फिर 3.3 बने, फिर 1.5 बने, फिर 3.3 बने, up down up down up down, 3-4 बार ये अप डाउन करेंगे, जिसे हम कहते हैं बूटिंग प्रोसेस। अब ये बूटिंग प्रोसेस क्या है, यानी सेट को ऑन होने के लिए टाइमिंग लगती है। जैसे हम सोए पड़े हैं, हम सो कर उठे, हमने अंगड़ाई ली, उसके बाद हमने काम करना शुरू किया, यानी ये अंगड़ाई लेती है, ये सोकर उठती है, नींद से जागती है, इसको कहते हैं बूटिंग प्रोसेस। बूटिंग प्रोसेस हुई, इसके बाद सेट रिलीज होता है, सेट ऑन होता है। तो अगर ये up down up down up down होते हैं, इसका मतलब 100% इसका सॉफ्टवेयर ओके है। अगर सॉफ्टवेयर करप्ट हो जाएगा तो ये वोल्टेज अप डाउन होना बंद हो जाएंगे, एक ही जगह कांस्टेंट हो जाएंगे, तो 100% सॉफ्टवेयर करप्ट है इसका। अगर 3.3 पर रुक कर रहता है या 1.5 पर रुक जाता है, अप डाउन नहीं होते, तो समझ लीजिए ये वोल्टेज करप्ट है, इसका सॉफ्टवेयर करप्ट है, ये हम जान गए। और दूसरा most important part, pin number 6। Pin number 6 पर क्लॉक पल्स आते हैं जो कि प्रोसेसर से आते हैं। अब इन क्लॉक पल्स को हम चेक नहीं कर सकते, डीएसओ से चेक करना है। डीएसओ सभी के पास होता नहीं है। डीएसओ से हम चेक करेंगे तो इस तरह के आपको पल्स दिखाई देंगे। अगर ये पल्स आ रहे हैं तो इसका और प्रोसेसर का कॉम्बिनेशन है, क्लॉक पल्स आएंगे तभी तो ये सेट ऑपरेट करेगी, लेकिन ये नहीं आते तो हम कैसे चेक करें? आज आपको उसको चेक करने का तरीका भी बता देता हूं दोस्तों। आपको इस पर चेक करना है, 1.6 वोल्ट मिलेंगे पिन नंबर 6 पर, और जैसे ही आपने पावर रिलीज किया, पावर दबाया, पावर दबाते ही ये जीरो में कन्वर्ट हो जाएंगे, 1.6 को जीरो कर देगा। अगर 1.6 से जीरो होते हैं इसका मतलब वहां से पल्स मिल चुके हैं और ये सेट ऑपरेट कर चुकी है। अगर ये 1.6 जीरो नहीं होते तो ये पल्स फेल है। आपको प्रोसेसर में काम करना है, ना कि सॉफ्टवेयर करना है। अगर ये वोल्टेज वेरिएशन नहीं करते तो सॉफ्टवेयर करप्ट है, आपको सॉफ्टवेयर में काम करना है, ना कि इनमें छेड़खानी करनी है। अब मान लीजिए ये सॉफ्टवेयर करप्ट हो गया, ये मेमोरी आईसी आपके पास खराब हो चुकी है, सॉफ्टवेयर गया, अब क्या किया जाए, मदरबोर्ड डेड हो गया और सॉफ्टवेयर की फाइल आपको मिल नहीं पा रही किसी कारण से। मान लीजिए पुराना मॉडल है या एकदम लेटेस्ट मॉडल है, इसका सॉफ्टवेयर ही नहीं आया मार्केट में, अब क्या करें, ऐसे कैसे चलाएं, ये तो सॉफ्टवेयर पे अटक गया सेट। अब भी इसका सॉल्यूशन है दोस्तों। अब आपको वो सॉल्यूशन देता हूं जो आज से पहले कभी किसी ने नहीं दिया होगा। हर मदरबोर्ड में मेमोरी आईसी के जस्ट पास में एक प्रोसेसर आईसी लगी होती है। प्रोसेसर यानी कि सबसे बड़ी आईसी। प्रोसेसर के अलग अलग नाम, अलग अलग कंपनी के प्रोसेसर होते हैं। MediaTek processor, RDA processor, Realtek processor, फला फला तमाम तरह के प्रोसेसर मार्केट में अवेलेबल हैं। अब मान लीजिए आपके पास एक 32 इंच का सेट है, इसका सॉफ्टवेयर करप्ट हो चुका है, अब इसकी फाइल आपको नहीं मिल रही, अब इसे कैसे ऑन करें, आज आपको वो ऑन करने का जुगाड़ बताता हूँ, वो भी बिना सॉफ्टवेयर के। ऐसा संभव हो सकता है क्या? देखिए, हम प्रैक्टिकल करें, प्रैक्टिस कर करके हमें नए नए जानकारियां प्राप्त होती हैं और जब हम सक्सेस हो जाते हैं तो आपके सामने ले आते हैं। अब इसका क्या जुगाड़ है, आज आपको जुगाड़ बताता हूँ। 32 इंच का सेट है जिसका सॉफ्टवेयर करप्ट हो गया। आप अपने पुराने मदरबोर्ड आपके पास पड़े होंगे तमाम, 24 इंच का हो, 43 इंच का हो, 40 इंच का हो, कितना भी बड़ा मदरबोर्ड आपके पास हो, उसमें आप देखिए सेम प्रोसेसर लगा है क्या जो आपके 32 इंच के मदरबोर्ड में प्रोसेसर लगा था। मान लीजिए मीडियाटेक प्रोसेसर था, तो मीडियाटेक प्रोसेसर किसी और साइज के मदरबोर्ड में लगा है क्या, उसकी मेमोरी आईसी निकालिए और इसकी जगह लगा दीजिए, आपका 32 इंच का सेट चल जाएगा। मेमोरी आईसी को इससे मतलब नहीं कि कितने इंच के सेट में लगाया गया है। मेमोरी आईसी को तो बस प्रोसेसर से मैचिंग होनी चाहिए, इंच से मतलब नहीं। इंच से मतलब होता है केवल बैकलाइट को। 24 इंच की बैकलाइट अलग, 32 की अलग, 43 की अलग, लेकिन मेमोरी सबकी एक सी होती है दोस्तों। ये एक बड़ी जानकारी थी। आप 43 इंच के सेट की मेमोरी आईसी निकाल के 32 में लगाइए, 32 की निकाल के 24 में लगाइए, बस प्रोसेसर का नाम सेम होना चाहिए, प्रोसेसर सेम कंपनी का होगा, आपका सेट चल जाएगा। सॉफ्टवेयर की कोई आवश्यकता नहीं, आप उसकी मेमोरी निकाल के इसमें लगाएं, सेट चल जाएगा। बस इतना होगा कि आपका सेट सैमसंग का है और आपने निकाली है आईसी LG में से, तो LG लिखा आ जाएगा बस। यानी जिस सेट में वो पहले लगी हुई थी उसी कंपनी का नाम लिखा आएगा, उसी कंपनी का रिमोट काम करेगा। आपने पैनासोनिक का लगाया है मेमोरी आईसी निकाल के, तो पैनासोनिक बन गया सेट, पैनासोनिक का ही रिमोट काम करेगा। इंटेक्स का लगा दिया तो इंटेक्स बन गया, इंटेक्स का ही रिमोट काम करने लगेगा, लेकिन सेट तो चल जाएगा।
तो ये था एक छोटा सा जुगाड़, मुझे उम्मीद है आपको पसंद आएगा। अगर आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो एक प्यारा सा लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मेरे वीडियोस को शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं इसी तरह के अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।